जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, आप सब लोगों को F-15EX fighter aircraft के बारे में तो पता ही होगा। ये वही एयरक्राफ्ट है जिसे हाल ही में अमेरिका द्वारा भारत को ऑफर किया गया। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के सबसे आधुनिक वर्जन कहा जा रहा है, जबकि अब इन एयरक्राफ्टों के कैपेबिलिटी को बी ए ई सिस्टम द्वारा मजबूत किया जाएगा। दोस्तों, अब कहा जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों में एक ऐसे आधुनिक इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा जो दुश्मन के Air Defence सिस्टमों को नाकाम कर सकेगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बी ए ई सिस्टम की तरफ से डेवलप किए जाने वाले ये नया इक्विपमेंट के बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि कैसे ये दुश्मन के Air Defence सिस्टम को नाकाम करेगा और कैसे ये एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के मजबूती को और ज्यादा बढ़ाएगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, ब्रिटिश फर्म बी ए ई सिस्टम की तरफ से अमेरिका से एक 58 मिलियन डॉलर के डील को एक्सपेक्ट किया जा रहा है और दोस्तों ये डील है EPAWSS नामक एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट का और इसे संभावित अमेरिका के एफ फिफ्टीन के सबसे आधुनिक वर्जन मतलब f-15EX में लगाया जा सकता है, जिन एयरक्राफ्टों को अमेरिका द्वारा भारत और अन्य अपने एलाई देशों में बेचने का भी प्रयास किया जा रहा है। दोस्तों, ये नया इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट अमेरिकी फाइटर एयरक्राफ्ट को दुश्मन के Air Defence के खिलाफ लड़ने में मजबूत करेगा। दोस्तों, ये नया इक्विपमेंटों के साथ माना जा रहा है कि f-15EX और ज्यादा घातक बनेगा। दोस्तों, EPAWSS मतलब EPAWSS असल में बी ए ई सिस्टम की तरफ से बनाया हुआ eagle passive active warning survivability system को कहा जाता है, जो एक आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट है और ये फाइटर एयरक्राफ्ट के पायलटों के प्रोटेक्शन को तो मजबूत करता ही है, साथ में इसके नजदीक ऑपरेट करने वाले एसेट को भी प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों, ये सिस्टम दुश्मन के Air Defence सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टमों के ऊपर नजर भी रख सकता है और jam करने के साथ साथ जरूरत पड़ने पे उसे डिफेक्टिव भी कर सकता है। दोस्तों, EPAWSS सिस्टमों को बनाने के लिए बी ए ई सिस्टम की तरफ से कई सारे अत्याधुनिक इक्विपमेंटों को एक साथ जोड़ा गया है, जिनमें radar warning system, geo location system, situational awareness system और self-protection solution जैसे सिस्टम शामिल है। जबकि ये दुश्मन के जमीनी खतरे के अलावा हवाई खतरों के ऊपर भी नजर और उसे न्यूट्रलाइज कर सकता है। जबकि इन सिस्टमों को लेके बी ए ई सिस्टम का दावा ये भी है कि दुश्मन के high effective air defence zone और इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड एरिया के अंदर भी ऑपरेट कर सकता है। हाल ही के दिनों में कई सारे लड़ाई में अमेरिकी फाइटर एयरक्राफ्टों को इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम और दुश्मन के Air Defence सिस्टमों का सामना करना पड़ा है, जैसे कि Syria, Iraq, Libya, South China Sea के अंदर लड़ाई में। और दोस्तों, ये सिस्टम एफ फिफ्टीन को खाली मजबूत नहीं करेगा, बल्कि एफ फिफ्टीन के एग्जिस्टिंग फाइटर एयरक्राफ्टों में जो पुराने A N A L Q one thirty five tactical electronic warfare system का इस्तेमाल किया गया है, उसे भी रिप्लेस करेगा। दोस्तों, इन सिस्टमों को लेके कंपनी का ये भी दावा है कि ये एफ फिफ्टीन फाइटर एयरक्राफ्टों के सर्विसेबिलिटी को दो हज़ार चालीस तक एक्सटेंड कर सकेगा। जबकि इन सिस्टमों के अलावा f-15EX फाइटर एयरक्राफ्टों को मजबूत करने के लिए अमेरिका द्वारा इसमें कई सारे तब्दीली किया गया है, जैसे कि इसमें बाईस एयर टू एयर मिसाइलों को कैरी किया जा सकता है और इसके अलावा इसमें infrared search and tracking system, advance active electronic scan array radar और एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया गया है। नया एयरक्राफ्टों को लेके अमेरिका का ये भी दावा है कि ये एयरक्राफ्ट बाईस हजार घंटा तक आसानी से अपना सर्विस दे सकेगा। और दोस्तों, इसी वजह से इतने पुराने होने के बावजूद अमेरिका द्वारा फिर से एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा रखा जा रहा है और संभावित अमेरिका कुछ नया एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों का भी ऑर्डर प्लेस करेगा। तो दोस्तों, अब सवाल उठता है कि ये नया इक्विपमेंटों के साथ इंडिया के टेंडर के लिए एफ़ फिफ्टीन अपने मजबूती या फिर दावेदारी को और कितना ज़्यादा बढ़ा सकेगा। दोस्तों एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के ऑफ़र के बाद इन एयरक्राफ्टों के खासियत और इन एयरक्राफ्टों के खामियों को लेकर कई सारे रिपोर्ट पब्लिश हो चुका है और अब कुछ रिपोर्टों में ये एयरक्राफ्ट भारत के लिए कैसे सुटेबल हो सकता है, उसे लेके भी चर्चा किया जा रहा है। हाल ही में अमेरिका के एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों में आने वाले मुश्किलों को लेकर भी कई सारे रिपोर्टों में चर्चा किया गया, जबकि अब ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका अपने जरूरतों को देखते हुए एफ़ थर्टी फाइव के जगह में कोई नया 4.5 जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को भी ला सकता है और संभावित एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों के संख्या को भी घटा सकता है। इवन कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका एफ़ थर्टी फाइव और नया जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को एक साथ कॉम्बाइन करके इस्तेमाल करने के लिए इरादा बना रहा है। ऐसे में नया जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट आने से पहले अमेरिका के पास F fifteen F eighteen super hornet और एफ़ सिक्सटीन के आधुनिक वर्जन मतलब ब्लॉक सेवेंटी एक बेहतरीन ऑप्शन तो है ही। साथ में एक्सपोर्ट मार्केट में भी अमेरिका का यही तीन एयरक्राफ्ट अभी सहारा है। दोस्तों एफ़ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को भारत को ऑफ़र करने के बाद इन एयरक्राफ्टों के जो कुछ खासियतों के बारे में चर्चा किया जा रहा है, उनमें सबसे प्रमुख है एयरक्राफ्टों के सस्ता होना। दोस्तों एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्ट अमेरिका के आधुनिक एयरक्राफ्टों की तुलना में खाली कीमत में सस्ता नहीं है, बल्कि बोइंग कंपनी का यह भी दावा है कि ये पर आवर ऑपरेशनल कीमत में भी काफ़ी सस्ता है। एफ़ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को लेकर कहा जाता है कि संभावित ये पर आवर बीस हज़ार डॉलर खर्चा करेगा, जबकि एफ़ थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्ट पर आवर करीबन चौवालीस हज़ार डॉलर खर्चा करता है। इवन इन एयरक्राफ्टों में अपग्रेडेशन के साथ साथ एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को लेकर भी काफ़ी बढ़ चढ़ के अब दावा किया जा रहा है। दोस्तों, चार से पाँच दशक पुराने होने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को हाल ही में उन्नत किया गया है, ऐसे कंपनी का भी दावा है। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को मज़बूत करने के लिए एयरक्राफ्टों के रेंज और इसके हथियारों को उन्नत किया गया है। अमेरिकी कुछ रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि एक एफ़ फिफ्टीन ई एक्स जहाँ पे मार्क टू पॉइंट फाइव के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है और उसका कॉम्बैट रेडियस जहाँ पे 1100 माइल है तो वहीं पे इसके तुलना में एफ़ थर्टी फाइव मार्क वन के रफ्तार से ही ट्रैवल कर सकता है और इसका कॉम्बैट रेडियस सिर्फ़ 670 माइल है। जबकि जनरेशन वाइज दोनों एयरक्राफ्टों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है तो ऐसे में खाली कॉम्बैट रेडियस और रफ्तार को लेके ही एफ़ फिफ्टीन ई एक्स को एफ़ थर्टी फाइव के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। वहीं पे इन एयरक्राफ्टों के डीप पेनिट्रेशन क्षमता और ज़्यादा वज़न के हथियारों को लेके दुश्मन के टेरिटरी के काफ़ी अंदर तक घुसने वाले क्षमता को भी उभार के आगे लाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इन क्षमताओं के वजह से ये इंडियन एयरफोर्स के कैपेबिलिटी को मज़बूत करेगा और साथ में इंडिया जिस तरीके के एयर स्ट्राइक जैसे मिशनों को अंजाम देता है, उसमें भी ये काफ़ी सुटेबल होगा। और दोस्तों, इन्हीं क्षमताओं के वजह से अमेरिका का ये भी कहना है कि पाकिस्तान और चाइना के खिलाफ इंडिया के लिए एफ़ फिफ्टीन एक ऐसे विकल्प है जो खाली इन देशों को इंडिया के क्षेत्र से दूर नहीं रखेगा, बल्कि ज़रूरत पड़ने पे इंडिया इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करते हुए इन देशों के क्षेत्र के अंदर घुस के ताबड़तोड़ हमला भी कर पाएगा। एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट जहाँ पे स्टेल्थ फीचर के वजह से इन देशों के ऊपर भारी है तो वहीं पे एफ़ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों के दूर तक मार करने का क्षमता और 22 एयर टू एयर मिसाइलों को कैरी करने का क्षमता को एक पॉजिटिव वे में देखा जा रहा है। दोस्तों, अमेरिका जहाँ पे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के मामले में दुनिया के लगभग हर एक देश से आगे है तो वहीं पे 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के मामले में फ़िलहाल इन देशों की तुलना में काफ़ी पीछे है। अमेरिका द्वारा बीते चार दशकों में कोई भी नया 4.5 जनरेशन या फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट नहीं किया गया और इसी वजह से अमेरिका के पास जो फाइटर एयरक्राफ्ट है, वो आइदर पुराने एयरफ्रेम वाले फाइटर एयरक्राफ्ट है या फिर पुराने एयरफ्रेम में नया इक्विपमेंटों को इस्तेमाल करते हुए अपग्रेड किया हुआ फाइटर एयरक्राफ्ट है। अमेरिका ऑलरेडी 4.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के रेस में फ्रांस और ब्रिटेन जैसे देशों से पीछे है, जबकि रशिया भी कई सारे नए फाइटर एयरक्राफ्टों के साथ दुनिया के एक्सपोर्ट मार्केट के ऊपर अपने दबदबे को फिर से मज़बूत करने की तरफ़ आगे बढ़ रहा है। ऐसे में अमेरिका अपने फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर बोले तो पुराने फाइटर एयरक्राफ्टों को मज़बूत करने के लिए भरपूर प्रयास कर रहा है और इस प्रयास के तहत यह नया इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट को एक मज़बूत तरीन हथियार के रूप में भी देखा जा रहा है। अमेरिका के लिए इंडिया का टेंडर भी एक महत्वपूर्ण टेंडर है क्योंकि ये खाली मल्टी बिलियन डॉलर का हथियार का डील नहीं है, बल्कि बाकी देशों के फाइटर एयरक्राफ्टों के सामने अमेरिका के फाइटर एयरक्राफ्ट का एक प्रेस्टीज का कारण भी बना हुआ है। दोस्तों ऑलरेडी इस टेंडर में पहले अमेरिका को एक बार झटका मिल चुका है, जब mmrca टेंडर के पहले भाग में भारत द्वारा राफेल को चुना गया और अमेरिका के F eighteen super hornet block three या फिर एफ सिक्सटीन ब्लॉक सेवेंटी एयरक्राफ्टों को कोई तरजीह नहीं दिया गया तो वहीं पे हाल ही में जर्मन जैसे अमेरिकी करीब तरीन एलाई देशों के द्वारा भी अमेरिका को झटका दिया गया। दोस्तों, ऐसे मौके में अमेरिका भारत के टेंडर को हासिल करने के लिए लगभग हर हथकंडा अपना सकता है, चाहे उसमें नया से नया हथियारों की पेशकश हो या फिर भारत के शर्तों को मानते हुए आगे बढ़ना हो। लेकिन देखना यह है कि अमेरिका द्वारा कहे गए बात और किए गए कामों में कितना अंतर होता है और आखिरकार भारत के शर्तों को मानते हुए अमेरिका कितना हद तक आगे बढ़ता है। पर दोस्तों, खाली शर्तों को मानना ही अमेरिका के लिए कड़ी चुनौती नहीं है, बल्कि अमेरिका के सामने सबसे बड़ा चुनौती राफेल और मिग 35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट है। मतलब शर्तों को मानने के साथ साथ इन एयरक्राफ्टों को इस टेंडर में पछाड़ना भी अमेरिकी एयरक्राफ्टों के लिए ज़रूरत है। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि संभावित ये अमेरिका के लिए आने वाले समय में इतना आसान नहीं होगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।